हेलो दोस्तो आज मैं आपको इस्टोरी सुनाने वाला हूँ रॉयल टीन्स मूवी की ये मूवी 2022 में रिलीज हुई थी तो मूवी की शुरुआत होती है एक फैमली से इस फैमली में मदर अपनी बेटी को बता रही होती हैं कि आज तुम नए स्कूल जा रही हो और तुम्हार के साथ बहुती ढंग से और इज़त के साथ पेश आना जो बेटी होती है वो अपनी बाखी बात सुनती तो है लेकिन उस बात से काफी जादा एग्री नहीं करती और वो उनको फोटो दिखाती है और बताती है कि रॉयल फैमली के बच्चे भी हमारी तरह ही होते हैं वो भी देखती है कि रॉयल फैमली के जो बच्चे होते हैं वो उसकी तरफ आ रहे होते हैं और काले जो कि रॉयल फैमली से बिलॉंग करता है वो उसके पास आके बैठ जाता है काले उसे अपना नाम बताता है वो लड़की उसे अपना नाम लाना बताती है वो उसका नाम गलत प् और इसके बाद टीचर उसे बाकी बच्चों के साथ भी इंटेड्यूस कराते हैं और सारे बाकी बच्चे उसे हाई बोलते हैं तब टीचर भी उसका नाम गलत प्रननस करते हैं और इसके बाद काले ही उसका नाम सही प्रननस करते हैं ये देखके लाना काफी खुश होती है कि finally काले उसका सही नाम pronounce कर पा रहा है इसकूल ख़दब होने के बाद लाना घर पौजती है और वो अपने पेरेंट्स को बताती है कि आज उसने रॉयल फैमिली के बच्चों से भी बात करी और काले ने उसका नाम भी उससे पूछा इसके बाद लाना अपने पेरेंट्स को बताती है कि वो वार्काउट करने के लिए जा रही है और उसके पेरेंट्स से कहते है कि तुम थियोदोर जो की एक छोटा बच्चा होता है उसे भी अपने साथ ले जाओ लाना थियोदोर को प्राइम में डालती है और इसके बाद वो दोड़ना शुरू कर देती है जब वो दोड़ना शुरू करती है तब उसको पुरानी बाते याद आने लगती है और इसकी वरे से वो काफी ड़ जाती है और वो एक अंजान रास्ते की तरफ भी बढ़ जाती है लाना फिर से दोड़ना शूर करती है लेकिन फिर से उसे अपने पुराने स्कूल की बाते याद आने लगती है और वो और जाड़ा दरने लगती है तब ही उसके सामने काले आ जाता है काले उससे पूसता है कि क्या तुम भी एडवेंचर स्पोर्ट्स ट्राइ करने के लिए आई हो लाना उसे बता दी है कि वो यहाँ पे जॉक करने आई है और वो रास्ता भटक गई है और वो बताती है उसे कहां पे जाना है काले उसे सही रास्ता बताता है और उसके बाद वो पूसता है क्या ये थियो दोर तुम्हारा बेटा है इसके बार वो बताती है कि नहीं ये इसका छोटा बाई है काले जिसने शर्ट नहीं पैन रखी होती उसकी बॉडी पे एक कीड़ा चुबक जाता है और उसे लाना हटा देती है और इसके बाद काले उसके साथ एक फोटो क्लिक करता है अगले दिन जब लाना स्कूल पॉसती है तब वो फोटो काफी वारल हो जाती है और इसके बाद काफी सारी लड़किया उससे पूसती है कि तुम काले को कैसे जानती हो और ये फोटो तुमने कब खीची लाना सब कुछ सही सही बता देती है और तबी इसके बाद कुछ लड़किया आती है और वो उससे कहती है कि मागरिटा काले की बहन होती है औ टेस एक्च्वल में इंस्टाग्राम इंफुलेंसर होती है और उसके व्लॉग भी होते हैं और वो खुद की अर्निंग भी करती है टेस और मागरीटा की बिल्कुल नहीं बनती और टेस बताती है कि मागरीटा कोई अच्छी लड़की नहीं है उसे अपने रॉयल होने पे बह कर देती है वो कहती है कि मैं पूल पार्टी के लिए तैयार नहीं हूँ तो कहता है कोई नहीं हम तुमारे छोटे भाई थियो दोर के साथ भी ताइम जतीत कर सकते हैं इसके बाद लाना के पेरेंट्स लाना को पूल पार्टी के लिए जाने के लिए कह देते हैं काले लाना को छोड़कर बाखी फ्रेंट से मिलने चला जाता है और Лाना भी ब्रिंक और कुछ खाने का लेके बाखी दोस्तों से मिलने लगती है वहाँ पे वो टेस्स से मिलती है और टेस्स बताती है कि वो पार्टी से जा रही है वरना मागरीटा और उसके बीच में रडाई हो जाएगी लाना मागरीटा से बात करने लगती है मागरीटा उसकी ड्रेस और उस फोटो वाइरल के बारे में पूसती है जो की काले ने लाना के साथ खिची होती है इसके बार बताती है कि वो फोटो उसने नहीं वारल करी तो वो कहती है कि हो सकता है कि ये फोटो टेस्स ने वारल करी हो मागरीटा की दोस्त उसे क्लास के शोशल मीडिया अकाउंट्स पर कनेक्ट करने के लिए कहती है लेकिन लाना कहती है कि वो इन सब चीरों को नहीं चलाती और वो अपना screen time कम करही है इसलिए उसने सारे social media accounts को deactivate कर दीया तब ही वहाँ पर काले आ जाता है और लाना को अपने साथ ले जाता है लाना काले को बताती है कि जैसे तुम social media पे हो वैसे तुम रियल लाइफ में बिलकुल नहीं हो काले उसे बताता है कि हाँ शोशल मीडिया पे सब मुझे फक बॉय के नाम से जानते हैं और सब यही जानते हैं कि मेरे आस पास काफी लड़के रहती हैं लेकिन असल में मैं ऐसा नहीं हूँ इसके बाद काले उसे अपनी एक special cigarette पीने के लिए कहता है और वो उसे try करती है लेकिन वो कहती है कि उसे बियर जादा अच्छी लगी इसके बाद वो दुनों किसी करने वाले होते हैं तभी काले का फ्रेंड काले के पास आ जाता है और उनके बीच में किस नहीं हो पाती इसके बाद काले अपने दोस्त के पास चला जाता है लाना भी अपनी बियर को enjoy कर रही होती है लेकिन तभी उसे अपने पास्ट के स्कूल की बाते याद आने लगती है और वो और परिशान होने लगती है इसके बाद वो उट्टी है और पूल के पास जाती है वो पूल को देखती है और एद्दम से उसमें जम कर देती है बाकी सबको लगता है कि लाना मरने की कोशिश कर रही है और तभी काले भी स्विमिंग पूल में कूच जाता है और वो लाना को पकड़के उपर की तरफ ले आता है इससे लाना काफी गुस्ते में आ जाती है और वो कहती है कि तुम लोगों को पता ही नहीं कि पाल्टी कैसे करते हैं यहाँ पे पूल है अच्छा खाना है और तब भी तुम बातों में लगे होई हो कोई पी जना स्युइम ने कर रहा मैं तो बस स्युइम कर रही थी पता नहीं तुमने क्यों ऊपर मुझे खीच लिया इसके बाद लाना वहाँ से चली जाती है लाना अपने घर की तरफ जा रही होती है और तबी उसे ओमेटिंग होने लगती है और तब ही उसके फादर उसे वहाँ पे देख लेते हैं और वो से ठिक ठाक घर ले आते हैं और वो उसको उसके बेट पे भी पहुचा देते हैं जब वो बेट पहुच जाती है तब उसके फादर उसके कहते हैं कि तुम्हें प्रिंस को यानि काले को सब कुछ सच सच बता दे चाहिए इसके बाद काले का सुबह मॉर्णिंग में मेसेज आता है कि ठैंक्स कि तुम कल पार्टी में आई और सौरी कि तुम्हें पूल से निकाला या फिर तुमारी जान बचाए इसके बाद वो एक और बोटिंग के लिए उसे बुलाता है लेकिन लाना मना कर देती है लान लाना से पूसता है क्या वो उसके भाई को गोदी में उठा सकता है और जैसे ही वो उसके भाई को गोदी में उठाता है वो उसके उपर सुसू कर देता है और इसके बाद उसकी शर्ट भीग जाती है लाना उसके लिए नई शर्ट लेके आती है और वो से sorry भी बोलती है कल के लिए कि कल उसने जान पूछ के जादा ही गुस्ता कर दिया क्योंकि वो drunk थी और उसके बाद वो उनों हक करते हैं और तभी वो किस करने वाले होते हैं तभी लाना के parents घर पे आ जाते हैं और वो ये देखके काफी embarrassed होते हैं लेकिन वो कहते हैं कि हम आपके लिए खुश हैं और आप लोगों को घर पे नहीं रहना चाहिए आप दोनों को बाहर जाना चाहिए इंज्वाइ करना चाहिए इसके बाद काले लाना को लेकर बोटिंग पर चला जाता है बोटिंग पर वो दोनों एक दुसरे से काफी बाते करते हैं काले उससे पूसता है तुम काफी ओनेश्ट हो और वो उससे पूसता है कि तुम होश्टिन जो की लाना का पुराना शहर होता है उसे छोड़ कर यहां क्यों आ गई लाना बताती है कि उसके डैड ने जॉब चेंज करी इस वरे से वो यहां पर है और वो बताता है कि तुम पहली लड़की हो जिसने मेरे साथ फोटो को चान पूछ कर वारल नहीं किया और वो बताता है कि यह सब काम उसे बिल्कुल नहीं पसंद और उसकी जो फोटो वारल हुई थी लड़कियों के साथ वो भी उसने नहीं कीची थी और इसके बाद वो फोटो कई शहरों में वारल हो गई और जिसकी वरे से उसे काफी बदनावी भी छेलनी पड़ी इसके बाद वो दुनों किस करते हैं और एक अच्छा टाइम वहाँ पे बिताते हैं इसके बाद काले लाना को अपने रॉयल पैलिस पे इंवाइट करता है वो कहता है कि उसके पेरेंट्स नहीं है तो उसे अच्छा लगेगा कि वो उसके साथ उसके रॉयल पैलिस में आके के उसे मिले अगले दिन लाना रॉयल पैलिस पॉस्ती है और वहाँ पर देखती है कि पूरी फैमिली आ चुकी है जो एक्च्वल में प्रिंस हैं वो भी आ चुके हैं लाना काली से पूस्ती है तुमने तो कहा था कि घर पर कोई नहीं होगा लेकिन यहाँ पर तो सब लोग प इसके बाद प्रिंस की पूरी फैंबली बैट कर लाना के साथ लंच करती है और वो लोग बहुत प्यार से सब लंच करते हैं लेकिन मागरिटा लाना से इस बात के लिए खुश नहीं होती कि वो इतनी जल्दी उनके घर पे आ गई और अभी तो इनकी दोस्ती बिल्कुल शु लाना अपने घर पे पहुंसती है और अपने पेरेंट्स को बताती है कि वो पूरी रॉयल फैंबली से मिले ये सुनके उसके पेरेंट्स काफी ज़्यादा सर्प्राइज होते हैं अगले दिन काले और लाना मिलते हैं और काले उसे बताता है कि उसकी माँ एक लिने आता है अपने बाकी दोस्त और अपनी भेंट मागरीटा के साथ मागरीटा लाना के पेरेंट्स से मिलती है और वो बताती है कि लाना के दोस्त मतलब मेरे भी दोस्त और आपे खुशी है कि लाना उनके साथ ट्रिप पे आ रही है इसके बाद सब लोग गाड़ी में बैट जाते हैं और अब उनकी गाड़ी होईश्टन के एक पेट्रॉल पंबे रुखती है फ्यूल डलवाने के लिए लाना वहाँ पर अपने एक स्कूल मेट को देखती है जिसका नाम ग्यूमो होता है और वो उसको देखके काफी डर जाती है इसके बाद वो अपने आपसे कहती है कि तुम यह सब कर सकती हो और वो उसके सामने जाती है और उसको सौरी बोलती है वो बोलती है कि मैं नहीं जानती कि मैंने जो किया उसको मैं कहते सही करूँ लेकिन मैं बहुत ज़्यदा शर्मिंदा हूँ और वो उसे दुबारा I am sorry कहके वापिस वहाँ से जाने लगती है और तब ही ग्यूमो उस पर अटैक कर देती है और वहाँ पर जो भी गंदगी पड़ी होती है वो उसके मुँपे लगा देती है और उसे और भी मारने की कोशि जाती है वह पूस्ति है लाना से कि यह सब क्या हो रहा है बेतर होगा कि तुम मेरे को ही बता दो ताकि मैं काले को कुछ ना बताओं लेकिन लाना चुप रहती है और इसके बाद वह कहती है चलो जो हुआ लेकिन मैं इसा बाते काले को नहीं बताऊंगी मैं अपने trip को spoil नहीं करना चाहती और इसके बाद वो से napkin देती है ताकि वो अपने face को ढंक से cover up कर सके और जो भी गंदिगी लगी है उसे हटा सके सब लोग अपने resort पहुँच जाते हैं और काले और लाना भी अपने room बे पहुँच जाते हैं और वो एक दुसरे को प्यार करना शुरू कर देते हैं और इसके बाद लाना काले की print टूतारने की कोशिश करती है ताकि वो sex कर सके लेकिन इस बात के लिए काले मना कर देता है काले कहता है कि मुरेडर लगता है कि तुम प्रेगनेंट हो जाओगी और इस वरे से हमारी काफी दिक्कत बढ़ सकती है इसलिए उमना कर देता है इसके बाद लाना रोने लगती है और वो उसे पूसती है कि क्या वो उसे उसके काबिल नहीं समझती क्या वो समस्ता है कि वो hot नहीं है इसके जवाब में काले कहता है कि ये सब गलत की बाते हैं जो सच्चाई है मैंने तुमें बता दी और तुम असल में बहुत hot हो और इन सब बातों को दुबारा अपने मन में मत सोचना रात को सब लोग पार्टी करने के लिए जाते हैं और सब अच्छा अच्छा म्यूजिक सुन रहे होते हैं और सब लोग अपने स्कूल की और पुरानी बाते कर रहे होते हैं और अच्छा टाइम बिता रहे होते हैं अगली सुबा फिर से काले और लाना एक साथ होते है और लाना फिर से काले को किस करने लगती है और फिर से वो उसे सेक्स करने के लिए कहती है लेकिन फिर से काले मना कर देता है और इसके बाद वो और दुखी हो जाती है काले उससे कहता है कि वो आहीं चाहता कि किसी भी बात से उसकी फैमिली के बदेनामी हो और आज्च कल इंटरनेट पर कोई बात बहुत जल्दी वाराल हो जाती है इसलिए इसलिए इन सब बातों को वो बिल्कुल भी अवाय्राइट करना चाहता है लाना इसके बात काले से कहती है कि इसका मतलब है तुमने आज सेक्स नहीं किया और वो कहता है कि हाँ मुझे लगता है कि तुम इस बात में भी मुझे जच करोगी इसके बाद लाना उससे कहती है कि मुझे इस बात से फर्ख नहीं पड़ता कि तुमने किसने लों के साथ पहले किया है या तुमने कभी किया भी है कि नहीं मैं बस ये चाहती हूँ कि अगर हम साथ हैं तो हम एक दूसरे के साथ इस बात को भी शेयर करें और हम भी मज़े करें इसके बाद लाना और काले तो उन्हों ड्रेस अब होके ब्रेकफाक्ष करने जाते हैं और तभी लाना देखती है कि वहाँ पे उसकी स्कूल मेट ग्यूमो भी होती है और वो समझ जाती है कि ग्यूमो ने सारी बाते मागरीटा को बता दी और वो वहाँ से बस भागने की लाना ग्यूमो बताती है कि तुम ने ही जाके क्रिष्टीन को बताया था कि मैं उसके उपर चीट कर रही हूं और तुमने ही मेरी वीडियो बनाई थी जब मैं किसी और इंसान के साथ सेक्स कर रही थी और इसके बाद तुमने उस वीडियो को पबलिक एकाउंट पे भी शेयर कर दिया था जिसकी वज़े से मेरी बदनामी भी हुई थी और तुम्हारी वज़े से मेरा ब्रेकप भी हुआ था लाना कहती है कि हाँ मानती हूँ मुझसे गलती हो गई लेकिन अब मैं इसके उपर और कुछ नहीं कर सकती मैं इस बात पर बाकाफी पस्तावा रखती हूँ लेकिन अब मुझे अपने अलग-अलग नंबर से मेसेज करना बंद कर दो और मुझे ब्लेकमेल करना भी बंद कर द तबी उसे एक टेक्सी वाला मिलता है और वो उसे कहता है कि यहां पे पैदा चलनला मना है और आप पे फाइंड भी लग सकता है वो उसे लिफ्ट मांगती है अपने उसलो जाने के लिए जहां पे उसका अब करेंट होम होता है और जैसी वो घर टेक्सी में बैठती है वो टे उसे बताती है कि मागरिटा और काले उससे बिना बात महीं जलते हैं, वो बिल्कुल वैसी नहीं है, जैसा वो लोग सोचते हैं, लाना घूमने के लिए निकल जाती है, और उस फोटो को काले को भेजती है, और कहती है कि कल मुझसे यहां पर आके मिलो, मैं सब बाते तुम्हे क्लियर करना चाहती हूँ, अगले दिन लाना वहाँ पर काले का वेट करती है लेकिन वहाँ पर मागूरीटा आ जाती है और मागीरीटा कहती है कि तुम काले से अब दूर ही रहो, तुम वो बिलकुल नहीं हो जो हम समझते थे और हमारी वो कहती है कि मुझे इस बात से बिल्कुल ने फरक पड़ता कि तुम क्या सोचती हो मेरे बारे में लेकिन जो हुआ उसके बारे में मैं अब शर्मिंदा हूँ और ये काम तब गलती से हो गया था और अब मैं अपने और काले की रिलेशन को लेकर काफी ज़ादा सीरियस हूँ इसके बाद मागरीटा कहती है कि तुम्हारा बेटा कितने साल का है और ये सुनकर लाना काफी शौक हो जाती है वो कहती है कि मुझे पता है कि थियो दोर तुम्हारा भाई नहीं है वो तुम्हारा बेटा है और ये सच्चाई तुमने किसी को नहीं बताई और अगर अगर भी तुम काले की जिन्दगी से नहीं गई तो ये बात वो पूर दुनिया को बता देगी और इसके बाद कोई भी जना तुम्हें एकसेप्ट नहीं करेगा। और बस यही रीजन है कि मैं तुम्हें साथ अब नहीं रहना चाहती। वो अपने पेरेंट्स के सामने कही रही होती है कि तभी थियोदोर जो कि उसका बेटा है वो रोने लगता है और तभी उसकी माँ उसे लेने के लिए उपर जाती है और तभी वो वहाँ पे क्रैश हो जाती है। और इसके बाद लाना एक वीडियो भी बनाती है जहाँ पे वो थियोदोर को इंटर्ड्यूस कराती है और कहती है कि मुझे गलती हो गईת अगले दिन सबकुछ नॉर्मल हो जाता है और वो कहती है कि अब मुझे किसी भी बात पे कोई गुस्अ नहीं है मैं अपनी जिन्दगी और अपने पढ़ाई कम्प्लीट करूंगी और अच्छे से अपनी जिन्दगी जीने की कोशिश करूंगी तब ही उसके फोन पे काफी सारे मेसेज आने लगते हैं लाना कहती है कि आज prom night है और उसी के विजह से ये सारे message आ रहे होंगे तभी उसके घर पे तेस्ट आ जाती है और वो कहती है कि मैं तुम्हारे पास कोई भी dress हो और तुम्हें अच्छा लगेगा अगर तुम prom night पे आओगी और जितना तुम समझती हो दुनिया तुमें उतना हेट नहीं करती सब इस बात को मिलके काफी खुश होंगे तेस और लाना प्रॉम नाइट के लिए जाते हैं और वहाँ पर जाके लाना को सब लोग बहुत अच्छे से ग्रीट करते हैं और सब लोग कहते हैं कि हम भी थियोदोर से मिलना चाहेंगे इसके बाद वहाँ पर सब लोग सेटल डाउन हो जाते हैं और मागरीटा लाना से कहती है कि भले ही तुमने अपने बच्चे के बारे में पूरी दुनिया को खुद ही बता दिया हो लेकिन मैं अब भी कहूंगी कि तुम काले से दूर ही रहो इसके बाद काले आता है और वहाँ पे गाना गाने लगता है और ये देखकर सब लोग बहुत खुश होते हैं कि एक प्रिंस बहुती नॉर्मली सब के सामने भीव कर रहा होता है इसके बाद काले लाना के पास आता है और वह कहता है तुथियो दोर तुमारा बेटा है और वह से पूस्ता है कोई और तो सीक्रेंट नहीं है और इसके बाद लाना भी कहती है आईम सौरी इस बात को चुपाने के लिए और वह दोनों किस करते हैं ये देखकर सब लोग बहुत खुश होते हैं लेकिन मागरीटा रोने लगती है और वो काफी डादा परेशान होती है इसी के साथ ये मूवी खतम होती है मैं उमीद करता हूँ कि आपको ये स्टोरी अच्छी लगी होगी अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगी है तो प्ली